हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में विजयनगर साम्राज्य का राजनीतिक इतिहास के बारे में अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, ये वीडियो देखने से पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि हमने विजयनगर साम्राज्य के बारे में काफ़ी कुछ पहले पढ़ा है, तो पहले वाले वीडियोस को ध्यान से देखिएगा। और जितने भी हम लोग वीडियोस बना रहे हैं वो सारे के सारे इतिहास विषय से संबंधित जो भी एग्जाम होती हैं उनमें आपको बहुत हेल्प करेंगे, तो आप वीडियोस को अच्छे से देखना ना भूलें। और यदि कोई भी सुझाव आपके पास हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और वीडियोस को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं विजयनगर साम्राज्य का राजनीतिक इतिहास। 1336 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना विशेषतः दक्षिण भारत की तथा सामान्यतः भारत के इतिहास की एक महान घटना है। दक्षिण भारत में तुगलक सत्ता के विरुद्ध होने वाले राजनीतिक तथा सांस्कृतिक आंदोलन के परिणाम स्वरूप इसकी स्थापना हुई। संगम के पांच पुत्रों में से हरिहर एवं बुक्का ने इस साम्राज्य की स्थापना की और जो विजयनगर साम्राज्य की इसकी स्थापना 1336 ईस्वी में की गई, जो वारंगल में काकतियों के सामंत थे और बाद में काम्पिली राज्य में मंत्री बने। जब एक मुसलमान बहाउद्दीन गुरसस्प विद्रोही को शरण देने पर मुहम्मद बिन तुगलक ने काम्पिली को रौंद डाला तो इन दोनों भाइयों, कौन कौन दोनों भाई, हरिहर और बुक्का को भी बंदी बना लिया गया। इन्होंने इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया। बाद में उन्हें दक्षिण तट पर स्थित शांत करने के लिए भेजा गया, जहां उनके गुरु विद्यारण्य तथा वेदों के प्रसिद्ध भाष्यकार सायण से प्रेरणा मिली। 1336 ईस्वी में स्थापित इस साम्राज्य के प्रथम वंश का नाम पिता के नाम पर संगम वंश पड़ा। इस साम्राज्य के चार राजवंशों ने लगभग 300 वर्षों तक शासन किया। विजयनगर साम्राज्य की राजधानियां क्रमशः अन्नेगोंडी, विजयनगर, बेनगोंजा तथा चंदगिरी, हम्पी अर्थात हस्तिनावती विजयनगर की पुरानी राजधानी का प्रतिनिधित्व करता है। विजयनगर का वर्तमान नाम हम्पी अर्थात हस्तिनावती है। अब देखिएगा राजवंश, संस्थापक और शासनकाल। तो सबसे पहला राजवंश था संगम वंश। इसके संस्थापक थे हरिहर प्रथम एवं बुक्का और शासनकाल था 1336 से 1485 ईस्वी। दूसरा राजवंश आता है सालुव वंश। इसके संस्थापक थे नरसिंह सालू। शासनकाल था 1485 से 1505 ईस्वी।
अगला राजवंश आता है तुलुव वंश और इसके संस्थापक थे वीर नरसिंह और शासनकाल था 1505 से 1570 ईस्वी। अरवीडु वंश, इसके संस्थापक थे तिरुमल अर्थात तिरुमाल और 1570 से 1650 ईस्वी में इसका शासनकाल था। संगम वंश 1336 से 1485 ईस्वी। संगम वंश के शासन शासक है वो निम्नलिखित है। देखिए कौन कौन से थे? हरिहर प्रथम, बुक्का प्रथम, हरिहर द्वितीय, देवराय प्रथम, देवराय द्वितीय, मल्लिकार्जुन, विरूपाक्ष द्वितीय। ठीक है, अब देखिएगा सबसे पहले हरिहर प्रथम, ये 1336 से 1356 ईस्वी में था। ये विजयनगर साम्राज्य का संस्थापक था। उसने अपनी राजधानी अनेगोंडी को बनाई, बाद में विजयनगर को अपनी राजधानी बनाया। बुक्का प्रथम जो 1356 से 1377 ईस्वी ईस्वी तक शासक रहा। हरिहर का उत्तराधिकारी उसका भाई बुक्का प्रथम हुआ। यह 1346 ईस्वी से ही संयुक्त शासक के रूप में शासन कर रहा था। हरिहर द्वितीय जो 1377 से 1404 ईस्वी में शासक रहा। हरिहर द्वितीय ने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की। उसने कनारा, मैसूर, त्रिचनापल्ली, कांची आदि प्रदेशों को जीता और श्रीलंका के राजा से राजस्व वसूल किया। अगला शासक आता है देवराय प्रथम जो 1406 से 1422 ईस्वी तक था। अपने राज्यारोहण के तुरंत बाद उसे फिरोज शाह बहमनी के आक्रमण का सामना करना पड़ा था। बहमनी शासक के हाथों उसकी हार हुई और उसे हूणों, मोतियों तथा हाथियों के रूप में 10 लाख का हर्जाना देना पड़ा। देवराय द्वितीय जो 1422 से 1446 ईस्वी में था, यह इस वंश का महानतम शासक था। मल्लिकार्जुन 1446 से 1465 ईस्वी, उसके समय में उड़ीसा और बहमनी राज्यों ने विजयनगर पर आक्रमण किया। अगला शासक आता है विरूपाक्ष द्वितीय जो 1465 से 1485 ईस्वी में था, यह इस वंश का अंतिम शासक था। अगला वंश आता है सालुव वंश जो 1485 से 1505 ईस्वी में था। विजयनगर में व्याप्त अराजकता की स्थिति को देखकर साम्राज्य के एक शक्तिशाली सामंत शासक नरसिंह सालुव ने 1485 ईस्वी में राज सिंहासन पर अधिकार कर लिया। इस प्रकार संगम वंश प्रथम बलापहार के द्वारा उखाड़ फेंक दिया गया। विजयनगर के द्वितीय राजवंश का संस्थापक सालुव नरसिंह था। सालुव वंश के शासक निम्नलिखित है। सालुव नरसिंह है। सालुव नरसिंह ने सेना को शक्तिशाली बनाने के लिए अरब व्यापारियों को अधिक से अधिक घोड़े आयात करने के लिए प्रलोभन एवं प्रोत्साहन दिया।
सालुव नरसिंह ने अपने अल्पवयस्क पुत्र के संरक्षक के रूप में नरसा नायक को नियुक्त किया। अवसर पाकर नरसा नायक ने संपूर्ण सत्ता पर अधिकार कर लिया और नियनगर का वास्तविक शासक बन गया। सॉरी, विजयनगर का वास्तविक शासक बन गया। इमाडी नरसिंह, सालुव नरसिंह का पुत्र, के वयस्क होने पर उसका अपने संरक्षक नरसा नायक से विवाद प्रारंभ हो गया। इस पर नरसा नायक ने उसे पेनुकोंडा के किले में नजरबंद कर दिया। नरसा नायक ने चोल, पांडे और चेर राज्यों पर आक्रमण किए और इन तीनों के शासकों को विजयनगर की प्रभु सत्ता स्वीकार करने के लिए बाध्य किया। 1505 ईस्वी में नरसा नायक के पुत्र वीर नरसिंह ने सालुव नरेश इमाडी नरसिंह की हत्या करके स्वयं सिंहासन पर अधिकार कर लिया और विजयनगर साम्राज्य के तृतीय या तुलुव राजवंश की स्थापना की। अगला वंश आता है तुलुव वंश, जो 1505 से 1570 ईस्वी में था। वीर नरसिंह के इस प्रकार राजगद्दी पर अधिकार करने को विजयनगर साम्राज्य के इतिहास में द्वितीय बलापहार की संज्ञा दी गई है। वीर नरसिंह के इस कुकृत्य के विरुद्ध संपूर्ण विजयनगर में साम्राज्य में उसके विरुद्ध व्यापक असंतोष फैल गया था। वीर नरसिंह अपने शासन के चार वर्षों में आंतरिक विद्रोहों एवं बाह्य आक्रमणों का मुकाबला करता रहा। 1509 ईस्वी में उसका मृत्यु के बाद उसके अनुज कृष्ण देवराय सिंहासनारूढ़ हुआ। तुलुव वंश के प्रमुख शासक इस प्रकार से देखिएगा, कृष्ण देवराय, अच्युत देवराय, सदाशिव। तो कृष्ण देवराय जो 1509 से पंद्रह ईस्वी में शासक बना, वह विजयनगर शासकों में महानतम एवं भारत के महान शासकों में से था। अच्युत देवराय पंद्रह से 1542 ईस्वी। कृष्ण देवराय ने पंद्रह ईस्वी में अपनी मृत्यु से पूर्व अच्युत देवराय को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया। सदाशिव जो 1542 से 1570 ईस्वी में शासक था। सदाशिव राय विजयनगर साम्राज्य का नाममात्र का शासक था। शासक की वास्तविक शक्ति अरविडु वंशी राम राय के हाथों में थी। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने संग जो विजयनगर साम्राज्य है उसकी राजनीतिक दशा के बारे में जानकारी प्राप्त की। यह वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः वीडियो को बार-बार देखें। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।